आप सभी उमीद करते हूं कि आप सभी अच्छे होंगे गाइस तो इस समय बच रहे हैं शाम के चार और आज का ब्लॉग हमने साम को चार बज़े स्टार्ट किया है क्योंकि यहां गाइस बहुत गर्मी है यार इतनी गर्मी है कि मैं बता नहीं सकती एक दूम उल्जन हो रहा ह है क्या करूँ बार बार मुझे लग रहा साथ केमरा सही नहीं है क्या मनों कुछ अंधेर टाइब का लग रहा है लेकिन धूर बहुत तेज है यहां पे और इतनी अधिक गर्मी है क्या तो आख दिरे मुझे लग रहा है कि यह खत्तम हो गया है मुझे कैमर्य में नहीं जमिज में आ रहा है आप लोग प्लीज बताइये पी आक के नीचे डार सरकल खाल मैं पूल रोम में आज हैं मतलब मंतिर वाले कमरे में बसा में थोड़ा सा कपड़ा वगेरा दूलना था वाशिंग मसीन चलाना था सुबह तो आज 4-3-4 घंटे तक का लाइट नहीं था और गर्मी इतना अधिक लग रहा है कि मेरी हालत देखिए आज सुबह मैंने हेरवास किया था तो हेरवास करने के बाद फिर तब से मेरा बा कासर और बाहर दूब देखेगा दूब कितला तेज है आप फिर किसे दूब खुब तेज अच्छे से समझ में आ रहा है देखिसकते हैं आप लोग कितनी तेज पड़ रहा है ना बहुत तेज धूब है तो फिर चलिए हम थोड़ी देर के लिए अपना उपर का काम थू दो जू लेगा कहाँ आज कि अब लोग आप लोगों को कैसा लगा मुझे लग रहा है मैं विंदी थोड़ा बड़ा लगा रहे एंव notchोडि क्यों फोसा पानी फेंinky यहां फिर करतीम के में दुन्नी ये डिए अ कंडे पड़ा हुए है क्योंकि शूब रहेत नहीं थै इसलिए सारा जाए सेकत ऐसे पढ़ा हुआ था और आज तो मोटर यानि पानी का मोटर चला ना भूल गया थे तो पानी भी नहीं था तो फिर चलिए लेट नहीं करती हूं मिलती हूं फिर अगली थोड़ी तोड़ी तोड़ी देर में आप लोगों से और इतना कम मैं फिनिश करती थी क्योंगी गर्मी में फिर वाश्रे मसीम उपर हमने किया है तो फिर उपर गर्मी में आ के काम करना पॉसिबल नहीं हो पा रहा था और बीच में, बारिश भी कभी एक से दिड़ घंटे का टाइम लग गया था एक दिड़ घंटे बाद फिर मैं आते हूं नीचे और यहां पर हम आज साम को चार बज़े से लेके शाम तक का ही रूटीन मैं आप लोगों के साथ शेर कर रही हूं वैसे मैं करना और बूद बहुत चाहती थी कि जो भी मैंने लेकिन गर्मी की वज़े से यह पॉसिबल नहीं हो पाया फिर आप समझी सकते होंगे कि मतलब ब्लॉक सूट करने के लिए एक जंगा से दूसरी जंगा मतलब कैमरे को ले जाना फिर सेट करना इस तरीके से सेट करना कि जो मेरी एक्टिविटी है वो सारी आप लोगों को द जाता है तो एक एक करके मैं अभी डेली वाले कपड़े पहले धूल रही हूं जो कि रोज वाले कपड़े थे हैं क्योंकि इदर दो दिन से लाइट भी बहुत अधिक परिशान कर रहा था तो मैं हाथ से भी नहीं धूल पा रही थी तो वीडियो पसंद आया तो प्लीज आ मैंने मसीन की भी साफ सफाई नहीं की है तो आज मेरा साम का जो रूटीन है जो बिजी रूटीन है मैं वही आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं उमीद करूंगे कि आज का ब्लॉग आप लोगों को पसंद आएगा तो गाइस अभी यहां पी हो चुका है अब मैं यहां क पोच्छा लगाने के लिए मैं थोड़ा पानी डाल करके वाइपर कर रही थी क्योंकि गर्मी की जैसे सर्दियों में टाइल्स खुब अच्छा ठंडा हो जाता है गलता रहता है ना गर्मियों में वैसे ही टाइल्स गरम भी हो जाता है तो यहां पानी डाल के जब थोड़ कि जैसे टीवी देख रहे हैं, खाना खा रहे हैं, नास्ता कर रहे हैं, तो फर्स पे ही ज्यादा बड़ी हैं लगता है, तो फिर यहाँ पर पोछा वगरे लगाने के बाद, फिर मैं आप लोगों से मिलती हूगा, फिर मैं आप लोगों से बात करती हूगा. अगर शिम्ला ने निताल जाने को मिल जा है तो वहीं पर सुकूई मिल सकता है और यहां शहर में तो नहीं मिल सकता है तो यहां हल्दी का मतलब डिबा था तो इसको हमने धुला था सुबह तो वह अभी सूग गया है तो बस ऐसे हल्दी मैं रोज के लिए निकाल ले रही हूँ और यह थो बड़े डिबे में मैं इस तरीके से रखती हूँ जिसे की हल्दी खराब नहीं होता है वरना पानी वगरा का हाथ लग जाने से इसमें घूनों कीड़े भी लग जाते हैं लेकिन ऐसे हल्दी हमारा 6-7 महीने तक आराम से चल जाता है कभी कोई दिक्कत नहीं आती है तो यहां चाय वगरा भी समने पी लिया है तो अब मैं साम के लिए बनाने जा रही हूँ मतलब बनाने जा ही रही थी तब तक मेरे बेटी ने आवाज दिया कि ममम मुझे कुछ खाना नहीं मुझे किवल फल काटके दे दीजे तो बस वही तरबूज वगर हम यहां पे काट रहा है और तरबूज खाने के बाद तो न याकिन मानिये बहुत ही सुकून और बहुत ही ताज़गी मिलता है और यह तरबुज हमने रात पर कल रात में ही रख दिया था फ्रीज में तो उसके बाद से यह काफी ठंडा हो गया है और इसमें काला नमक और जीरा डालके खाने में बहुत ही टेश्टी लग रहा था इतना ठंडा ठंडा लग रहा था कि दो तीन घंटे के लिए तो इससे ही ही फिट बहर गया था और यह साम साधे साथ वजे का मैं वह तरबुज काट के दे रही थी वैसे खाना मैंने कुछ छास नहीं बनाया तो guys मेरी ये problem solve हो गई है मुझे अपना चैनल बंद नहीं करना पड़ेगा क्योंकि जो problem था वो problem मतलब वो समस्या का समाधान हो चुका है तो वो मैं आप लोगों को next blog में बताऊंगी तो उसके लिए जरूरी है कि आप लोग मारा आज का last तक मेरे साथ वीडियो पर बने रह किसको क्या खाना है तो उसी साब से मैं कुछ ऐसा बनाओंगे कि जैसे खाते समय ना किसी के कोई नखड़े न रहे क्योंकि आज सच बताऊं कि आज मेरा कुछ ऐसा खाने पीने का बनाने को बिलकुल मन ही नहीं है क्योंकि हवा के नीचे बैठे भी रहने पे भी पंखे का ह क्योंकि सिंथेटी कोई भी बेड़्षीट बिछाओ ना तो फिर जासे लबू लग रहा है ना कि बॉडि में चुवकता है चुवन जैसा हो रहा था तो कौटन का ही बेड़्षीट मैं बिछा रही हूँ यहां पे और बेड़्षीट बिछाने के बाद अभी मैं जाके थोड नहीं लिया तो रात में रात में केवल हमने बनाई थी सिंपल सी रोटी और सबजी कुछ और देको कुछ बढ़िया खास बीसिस मैंने नहीं बनाया था इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पारी हूं तो बेरशीट बिचाने के बाद मेरा मुझे कम से कम एक देड करना मत भूलिएगा गाई तो इधर हमने चादर बिचा दिया है तो अब मैं चलती हूं उस वाले कमरे में उधर वाले रूम में मुझे चादर बिचाना है तो मिलती हूं पिर अगले ब्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई गुड़ नाइट टेक कियर करें पिर बाई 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 तो इभाई तो में उस्जा पूलिए तो अबाई खादर को अगले बाई भाई तो